असलाम अलेकुम फ्रेंड्स, फूट प्लस की तरफ से मेरे तुमान सब्सक्राइबर्स को और जिन्होंने सब्सक्राइबस नहीं किया, उन सब बेहनवाईयों को बहुत-बहुत एडवांस में इदू मुबारे, तो आज मैं आपके लिए एक बहुत जल्दी प्यार हो जाने वाली रेसिपी लेकर आई हूँ, जो कि आप इस पर बना सकते हैं, बहुत असानी से, जिसमें जादा टाइम नहीं लगेगा, तो इसके लिए हमें जिन चीजों की ज़रूरत है, वो सबसे पहले आपको बताती हू इसमें हम इस्तमाल करेंगे, यह मैंने हाफ पेजी चिकन ली है, बॉनलेस, और तीन मैंने प्याज लिए है, मीडियम साइज के, यह को छील के मोटा मोटा काट लें आप, यह एक प्याली जो है, यह दगी की है, दो टेबल स्पून लेसन अधरक का प्येस्ट है, एक मीडिय स्पून इसमें सुरफ मिर्चे पिसी हुई, हाफ टीस्पून है हल्दी, एक टीस्पून है मिल्की दाना, एक टीस्पून है कलवंजी, एक टेबल स्पून है गरम मसाला, मिक्स, पिसा हुआ, और तीन दाने लाची के लिए है, और हाफ प्यालीस में जाएगी क्रीम की, और तो सबसे पहले हम क्या करेंगे के प्याज को जिसको हमने मोटा मोटा काटा हुआ इसको मैं हलका सा इसका कलर चेंज हो जाएगा हलका सा इसको ब्राउन करोंगी और फिर इसका पेस्ट बना देंगे तो चलिए हम इसको स्टार्ट करते हैं इसको फ्रेंड सबसे पहले हम प्या प्यास को प्रांग करके उसका मैंने पेस्ट बना लिए है अब हम उसकी ओयल में रसन रख दालेंगे और फोड़िजर इसको पताएंगे प्यास को प्यास की पेस्ट होने बनाएंगे वोड़ा देगे बड़ा साइट को हम भूनेंगे रोस्ति मियाते लिए इसको में भूनेगे स्यास को पूले लिए बाद हम इसमें जो शिकन था यह एक्ट करेंगे और इसको अपने दोसे तीन एक्ट करेंगे प्यास के लिए भेंडिया है जिकन का कलोर्ट चेंच होंके तो आप में इसके इंदर भूसाले रागी नमाप शुरफेच और होगी जरागी नमाप शुरफेचे नमाप सलीनिस्ट जाले एक्टाइगे रेक्टाइगे कि शाले एक्टामाटर और सबस्ने चेंड़ी डाले है आदीस्टी हमाइगे इसको बूस्कर लिए आपने इसके पाई देखी डाल दूँए पार्ट करेंगे ताकि चिकन अच्छी तरह से गलज यह साइब देखी देखी है जही का पानिक पुष्ट हो गया है और यह बहुत अच्छा सा इसका मसाला द्यार हो गया अब हमने इसमें कुछ भी नी करना है इत लाज टेप हम इसमें आधिक आदे क्रीम का लेंगे और इसको मैं दो से तीन मिनट के लिए कवर कर दूँगी हलकी आज कर देंगे ये तो फ्रेंड्स हमारी मूर्ग मसाला रेसिपी बिल्कुल त्यार है बहुत असानी से त्यार हो जाती है और बहुत अच्छा इसका टेस्ट होता है उमीद करती हूँ कि आप इसको इत पे अपने घर में बनाएंगे और अगर आपको पसंद रहे तो प्लीज मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक करें सबस्क्राइब करें और इसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और एक दफ़ा फिर में अपने तमान सबस्क्राइबर्स को और जिनों ने सबस्क्राइब ने किया और उन सबी बेहन भाइयों को फूर प्लस की तरफ से बहुत ज़्यादा इदन बारत दुआ करती हूँ कि लटलक आपकी एड़ बहुत अच्छी गुज़रे बहुत अच्छी गुज़रे और आपका दुस्तकान हमेशा हरा बरा रहे और इसके साथ की मुझे इजाज़ बीचिए अल्ला हाफिस